अब सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट बात की हम लोग जिक्र करेंगे कि आखिर Junior Accountant या TRA होता क्या है। देखिए, ये दो अलग अलग पोस्ट हैं, एक का नाम TRA या तहसील रेवेन्यू अकाउंटेंट है, एक का नाम Junior Accountant या कनिष्ठ लेखाकार है। दोनों में अंतर क्या है? दोनों ही अकाउंट्स का काम करते हैं, दोनों के एग्जाम के लिए, दोनों के सिलेक्शन के लिए अलग अलग परीक्षा नहीं होती, यही एक कॉमन परीक्षा लगेगी, कॉमन परीक्षा से दोनों का चयन होगा। लेकिन जब हम लोग फॉर्म अप्लाई करेंगे तो फॉर्म फॉर्म अप्लाई करते समय हमें ये चुनना पड़ेगा कि हमारी पहली प्राथमिकता क्या है। या तो हम TRA को फर्स्ट प्रेफरेंस देंगे या Junior Accountant को फर्स्ट प्रेफरेंस देंगे। नॉर्मली वो लोग जिनके सबसे ज़्यादा मार्क्स आते हैं, जो मेरिट में सबसे ऊपर ऊपर आते हैं, उन लोगों को TRA अलॉट कर दिया जाता है और बाकी लोगों को Junior Accountant दे दिया जाता है। अब ये सवाल भी मन में आएगा कि आखिर Junior Accountant और TRA के काम में क्या फ़र्क है। देखिए, दोनों ही लेखांकन से, अकाउंटिंग से संबंधित हैं। गवर्नमेंट के जो खर्चे होते हैं, सरकारी विभागों के जो खर्चे हैं, उन सभी की अकाउंटिंग करते हैं, गवर्नमेंट की इनकम्स की अकाउंटिंग करते हैं, गवर्नमेंट को डिटेल बना के देते हैं। तो प्रैक्टिकली इनके काम की प्रकृति बहुत ज़्यादा अलग नहीं होती, अकाउंटिंग रिलेटेड काम करते हैं। लेकिन फ़र्क ये है कि जो TRA होता है वो तहसील स्तर पे पोस्टिंग होती है उसकी, तो जहाँ जहाँ पे तहसील है, तहसील स्तर में तहसीलदार के ऑफिस में उनकी पोस्टिंग होती है, जिसको हम TRA या तहसील रेवेन्यू अकाउंटेंट बोलते हैं। तहसील में जितना राजस्व का संग्रहण होगा, रेवेन्यू का जितना कलेक्शन होगा, उस रेवेन्यू कलेक्शन के अकाउंटिंग के लिए TRAs होते हैं। और वहीं पे जो Junior Accountant या कनिष्ठ लेखाकार है वो सरकार के किसी भी डिपार्टमेंट में जा सकते हैं। कोई भी गवर्नमेंट का ऐसा डिपार्टमेंट नहीं है जहां पे Junior Accountant ना लगा हुआ हो। तो हर गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में शिक्षा विभाग, स्वास्थ्य विभाग, गवर्नमेंट का कोई भी डिपार्टमेंट जो आपको नाम याद आए, पुलिस डिपार्टमेंट, कोई भी यूनिवर्सिटी, कॉलेज, जहां जहां पे पैसा है, पैसे का लेन देन है, वहां पे एक Junior Accountant होना ज़रूरी है। हर जगह ये अकाउंटेंट होता है। तो ये तो हमें पता चला कि इन दोनों नौकरियों में फ़र्क क्या है। एक परीक्षा, एक परीक्षा से दो पोस्ट जाएंगी, आपकी प्राथमिकता के हिसाब से और आपके मार्क्स के हिसाब से आपको पोस्ट अलॉट होगी, सैलरी बराबर मिलेगी, आगे कैरियर प्रोग्रेशन भी लगभग एक ही जैसे होगा। लेकिन दोनों के काम में थोड़ा सा फर्क है। Junior Accountant फ्री है, वो कहीं भी जा सकता है, कहीं भी मूव कर सकता है, लेकिन TRA नॉर्मली एक तहसील से दूसरी तहसील में ही मूव करता है। तो आप पशुपालन विभाग में जा सकते हैं, राजस्थान सरकार के मत्स्य विभाग में जा सकते हैं, राजस्थान सरकार के सॉल्ट डिपार्टमेंट लवण विभाग में जा सकते हैं, खान विभाग में जा सकते हैं, आबकारी विभाग में जा सकते हैं, टैक्स विभाग में जा सकते हैं, शिक्षा विभाग में जा सकते हैं, स्वास्थ्य विभाग में जा सकते हैं, जेल विभाग में जा सकते हैं। आप तो डिपार्टमेंट का नाम लीजिए, हर डिपार्टमेंट के अंदर एक Junior Accountant होता है। और एक तो मैं नाम ले रहा हूँ, जहाँ आवश्यकता होती है वहाँ पर एक से ज़्यादा भी होते हैं। अब ये सवाल आता है।